नमस्ते दोस्तों, welcome to the Gyaan electrical. So friends, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं condition monitoring के बारे में कि induction motor का condition monitoring सीएम हम कैसे करते हैं। तो वो बात करने से पहले हम जानते हैं कि condition monitoring क्यों किया जाता है, वो करने के पीछे का रीज़न क्या है। तो इस condition monitoring कोई भी इक्विपमेंट का इसलिए किया जाता है कि जब भी इक्विपमेंट रनिंग कंडीशन में हो, जब ये कंडीशन, जब ये मोटर है वो रनिंग कंडीशन में, फंक्शन कंडीशन में, उस टाइम पे इसके पैरामीटर्स जो है वो हम पैरामीटर्स है उसको हम नोट डाउन करेंगे और चेक करेंगे कि उसके पैरामीटर है वो पैरामीटर्स को हम एनालाइज करके, वो पैरामीटर को हम एनालाइज करके हम पता कर पाएंगे कि भाई ये इक्विपमेंट है उसकी हेल्थ कैसी है, वो इक्विपमेंट है वो कितने टाइम तक सर्विस दे पाएगा, कितने टाइम तक चलेगा, उसमें कोई नज़दीकी टाइम में फॉल्ट आने की पॉसिबिलिटी तो नहीं है, वो हम चेक करेंगे, वो प्रिडिक्ट कर सकते हैं सीएम के बाद, सीएम के रीडिंग के बाद। तो इसीलिए सीएम किया जाता है कोई भी इक्विपमेंट पे। तो यहाँ पे अब हम बात करेंगे कि induction motor का सीएम हम कैसे करते हैं। तो गाइस पहले तो हम जो induction motor में देखेंगे वो हम उसका लोड करंट देखेंगे कि रनिंग करंट, लोड करंट या तो फिर उसको रनिंग करंट भी बोला जाता है। तो रनिंग करंट, तो इसमें क्या आएगा इसकी जब भी कोई भी इक्विपमेंट है, इंडक्शन इक्विपमेंट है, induction motor है, तो उसका एक फुल लोड करंट रहता है और उसका जो एक रनिंग करंट है, तो जो रनिंग करंट है वो ऑलवेज फुल लोड करंट से कम ही रहना चाहिए। क्योंकि गाइस अगर मोटर का जो टेम्परेचर है वो क्या है कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एफएलसी के साथ। अगर फुल लोड करंट है, मोटर का full load current five times भी इंक्रीज हुआ, फुल लोड करंट से फाइव टाइम भी रनिंग करंट इंक्रीज हुआ, तो जो मोटर का टेम्परेचर जो है वो 25% टाइम इंक्रीज हो जाएगा। तो जिससे क्या है कि मोटर के इंटरनल का जो वाइंडिंग है वो वाइंडिंग का इंसुलेशन जो है वो फेल हो सकता है। इसीलिए हम एवरी मंथ या तो फिर एवरी थ्री मंथ, हम एवरी थ्री मंथ क्या है कि हर एक induction motor है उसका रनिंग करंट जो है वो हम चेक करते हैं कि उसका जो रनिंग करंट है वो कहीं एफएलसी से बढ़ नहीं गया है, वो चेक करते हैं। तो I hope आप समझ गए कि हम पहले चेक करते हैं लोड करंट, बाद में हम चेक करते हैं गाइस टेम्परेचर। अब टेम्परेचर में गाइस क्या है कि टेम्परेचर हम तीन जगह पे चेक करते हैं। फर्स्ट तो हम चेक करते हैं बॉडी का टेम्परेचर, मतलब कि मोटर का बॉडी का टेम्परेचर यहाँ से लेके यहाँ तक का। तो ये टेम्परेचर हम यहाँ से, अगर लार्ज रेटिंग की मोटर है या तो फिर बड़ी मोटर है, एच टी मोटर है, उसमें टेम्परेचर सेंसर्स दिए रहते हैं। बट अगर लो रेटिंग की एल टी मोटर है उसमें टेम्परेचर सेंसर्स नहीं देते हैं, तो आपको क्या है कि टेम्परेचर गन से बॉडी का टेम्परेचर मेजर करना है और वो टेम्परेचर ऐसे मेजर करना है कि जहाँ पे मैक्सिमम टेम्परेचर दिखा रहा है वो पॉइंट का बॉडी का टेम्परेचर आपको नोट कर लेना है। सेम वे गाइस आपको डी, ये ड्राइविंग एंड है, तो ये ड्राइविंग एंड साइड यहाँ पे भी आपको डी साइड भी आपको एक टेम्परेचर लेना है और उसको नोट कर देना है। और ये एन डी साइड मतलब कि यहाँ कहीं पे फैन कवर के आसपास यहाँ पे कहीं पे आपको टेम्परेचर चेक करना है और जहाँ पे मैक्सिमम टेम्परेचर आपको मिल रहा है वो एन डी साइड का टेम्परेचर भी आपको नोट कर लेना है। तो ये हुआ गाइस आपका सेकेंड थिंग कि आपको induction motor के सीएम के टाइम दूसरा क्या चेक करना है, टेम्परेचर।
थर्ड थिंग आपको गाइस क्या देखनी है कि वाइब्रेशन। तो जैसे ही टेम्परेचर सेंसर रहते हैं वैसे वाइब्रेशन सेंसर भी लार्ज रेटिंग की मोटर जो रहती है उसमें रहते हैं, बट मीडियम रेटिंग और लो रेटिंग की मोटर है उसमें वाइब्रेशन सेंसर्स नहीं रहते। तो हमें क्या करना है कि हमें वाइब्रेशन मीटर से, वाइब्रेशन पेन से हमें वाइब्रेशन लेना है। तो वाइब्रेशन भी कई तीन जगह पे हम लेते हैं, एक तो हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और एक्सियल, ये तीनों तीनों जगह पे हम उसका वाइब्रेशन लेते हैं और वो वाइब्रेशन को हम नोट कर लेते हैं। तो अगर वाइब्रेशन कैसे लेते हैं उसका आपको वीडियो देखना है तो मैंने ऑलरेडी एक अपलोड कर दिया है, तो आप वहाँ पे जाके यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हो कि कैसे हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और एक्सियल आप वाइब्रेशन induction motor का ले सकते हो। तो गाइस आई होप आप समझ गए कि हम जो सीएम है, induction motor का सीएम है, उसमें तीन चीज़ देखते हैं, load current, temperature and vibration. तो ये तीनों चीज़ हम थ्री मंथ, तीन महीने में एक बार हम हर एक इक्विपमेंट, हर एक induction motor का हम ये सीएम करते हैं और उसका रीडिंग है वो हम नोट करते हैं। तो गाइस जैसे ये जो है वो आप देख रहे हो, आप ये फॉर्मेट है, तो ये फॉर्मेट में गाइस क्या है कि करंट आर वाई बी तीनों फेज का हम करंट नोट डाउन कर लेंगे, फिर टेम्परेचर में D side temperature and D side temperature वो बॉडी टेम्परेचर नोट कर लेंगे, और वाइब्रेशन में गाइस क्या है कि हम हॉरिजॉन्टल वाइब्रेशन, वर्टिकल और एक्सियल तीनों वाइब्रेशन नोट कर लेंगे। सेम वे गाइस क्या है कि तीन महीने बाद हम वापस वही मोटर का सेम वे करंट लेंगे, आर वाई बी का करंट, टेम्परेचर और वाइब्रेशन। तो ये चीज़ आप डायरेक्टली कंपेयर कर पाओगे कि तीन महीने पहले हमने लिया था वो और सेकेंड ये जो वाला है वो सेकेंड कि सेकेंड में हमने तीन महीने के बाद अभी प्रेजेंट में जो लिया तो दोनों रीडिंग आप डायरेक्टली मैच कर पाओगे। और जैसे फॉर एग्जांपल अगर वाइब्रेशन आप देखोगे तो आप कंपेयर कर पाओगे कि भाई अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पे कहीं पे कुछ around one M M per second vibration था और अभी कुछ two point five M M per second vibration आ गया, that means कि आप डायरेक्टली कंपेयर कर पाओगे कि भाई यहाँ पे मोटर में वाइब्रेशन हॉरिजॉन्टल साइड थोड़ा इंक्रीज हुआ है, या तो फिर वैसे टेम्परेचर भी देख पाओगे कि टेम्परेचर मोटर का डी साइड का टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो बेरिंग में भी कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ पे आप ऐसे बोल सकते हो कि फाउंडेशन प्रॉब्लम हो सकता है या तो फिर कोई भी कपलिंग में प्रॉब्लम हो सकता है, वो डायरेक्टली आप आइडेंटिफाई कर सकते हो और उसको आप induction motor फेल हो उससे पहले ही आप प्रिवेंट कर सकते हो। तो इसीलिए condition monitoring किया जाता है। तो I hope guys आप समझ गए कि induction motor का condition monitoring कैसे किया जाता है और कौन-कौन सी चीज़ मेजर करते हैं, और जैसे ही हम conditioning monitoring monitoring करने के बाद हम क्या कंपेयर करके हम कैसे रूट कॉज कर सकते हैं। Thank you guys. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक हम आपके लिए लाते रहेंगे।